प्रिय मित्रों, हम गरुड़ पुराण की कथा आपको सुनाते हैं। तो आज गरुड़ जी पूछते हैं कि हे भगवान, नरक से आए हुए प्राणी माता के पेट से कैसे उत्पन्न होते हैं और कैसे गर्भादि का दुख भोगते हैं, वह मुझसे कहिए। श्री विष्णु भगवान कहते हैं कि स्त्री और पुरुष के प्रसंग से ब्रज और रज से गर्भ में ठहर जाने से जैसे मनुष्य उत्पन्न होता है, वह तुमसे कहता हूँ। जिस ऋतु काल में तीन दिन इंद्र की ब्रह्म हत्या रहती है, उन्हीं तीन दिनों में पापियों के देह की उत्पत्ति होती है। ऋतु दर्शन के पहले दिन चांडाली, दूसरे दिन ब्रह्मघातिनी और तीसरे दिन धोबिन संज्ञा होती है। यही नरक से आए हुए माता की होती है। देव ईश्वर दृष्ट अपनी कर्म से शरीर की उत्पत्ति के लिए प्राणी पुरुष के बीजकण के आधार से स्त्री के उदर में प्रवेश करता है। यहाँ यह विशेष है कि वृज्याधिक से पुरुष, रज की अधिकता से स्त्री और दोनों के समान होने से नपुंसक होता है तथा ब्रिज रज के विभाग से दो तीन आदि संतानें होती है। एक रात्रि में कलल, पांच रात्रि में बुदबुद, बुलबुला के समान गोल, दस दिन में बेर के फल के समान और उसके बाद मांसपेशी अथवा पक्षी आदि के अंडे के रूप में होता है। एक महीने में सिर और दो महीनों में बाहु आदि अंगों से युक्त होता है तथा तीसरे महीने में नख, बाल, हड्डी, खाल और लिंग आदि के छिद्र होते हैं। चौथे महीने में सातु धातुएं और पांचवें महीने में भूख और प्यास उत्पन्न होती है। छठे महीने में जरायु की झिल्ली से लिपटा हुआ दाहिनी कोख में घूमने लगता है। माता के खाए हुए अन्नपान से बढ़ता हुआ वह जीव विष्ठा और मूत्र के दुर्गंधित उस गड्ढे में सोता है जिससे कि जीवों की उत्पत्ति होती है। उस गर्भ में रहने वाले भूखे कीड़ों के काटने से उसके शरीर में घाव हो जाते हैं। सुकुमारता के कारण वह बहुत दुख पाता है और मूर्छित हो जाता है। माता के खाए हुए करुए, तेज, गर्म, नमकीन, रूखे और खट्टे आदि दुखद पदार्थों के स्पर्श से उसके शरीर में कष्ट होता है। वहाँ वह जरायु में लिपटा और बाहर आंतों से घिरा हुआ कोख में सिर करके पीठ और गर्दन झुकाए हुए पिंजरे में फंसे हुए पक्षी की तरह अपने अंगों को हिलाने डुलाने में असमर्थ होता है। वहाँ भाग्यवश पूर्व जन्म का स्मरण हो, हो आता है, जिससे सैकड़ों जन्मों के किए हुए कर्मों का स्मरण कर लंबी सांस लेता हुआ सुख नहीं पाता है, अर्थात बहुत दुखी होता है।
सप्त धातु रूप बंधन से बंधा हुआ ऋषि आत्मदर्शी जीव डर के मारे हाथ जोड़कर विकल वाणी से उस भगवान की स्तुति करता है जिसने कि उदर में स्थापित किया है। सातवें महीने के प्रारंभ से ही ज्ञान पाकर डरा हुआ वह प्राणी प्रसूति की वायु से एक जगह नहीं रहने पाता, जैसे पेट में विष्ठा का कीड़ा। जीव कहता है कि मैं लक्ष्मीपति, जगत के आधार, अशुभों पापों के नाश करने वाले, शरण में आए हुए को पालन करने वाले विष्णु भगवान की शरण में आया हूँ। हे नाथ, तुम्हारी माया से मोहित हुआ शरीर में और स्त्री पुत्रों में मैं और मेरे अभिमान से, अर्थात यह मेरा शरीर, यह पुत्र है, यह मेरी स्त्री संसार में प्राप्त हुआ है। जिन कुटुंबियों के वास्ते मैंने शुभ और अशुभ कर्म किए थे, उससे मैं अकेला ही जल रहा हूँ, वे फल भोगने वाले तो चले गए। यदि मैं इस योनि से छूट जाऊँगा तो आपके चरणों का स्मरण करूँगा, फिर ऐसा उपाय करूँगा जिससे मैं मुक्त हो जाऊँगा। विष्ठा और मूत्र के कुएँ में पड़ा और जठराग्नि से जलता हुआ मैं यहाँ से निकलना चाहता हूँ। हे भगवान, इससे बाहर कब निकालोगे? जिस दीनदयाल ने मुझे ऐसा ज्ञान दिया है, मैं उन्हीं के शरण में, चरण में प्राप्त हूँ। फिर मेरा संसार में आवागमन न हो। मैं गर्भ से बाहर कभी नहीं जाना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ जाने पर पाप कर्मों में दुर्गति हो जाएगी, इसलिए बड़े दुख में पड़ा हुआ भी मैं क्लेश रहित हूँ। आपके चरणों का सहारा लेकर संसार से अपना उद्धार करूँगा। श्री भगवान कहते हैं कि हे गरुड़, इस प्रकार की मति वाला दस महीने का जीव गर्भ में स्तुति करता हुआ नीचे को मुख किए प्रसूति की वायु से पैदा होने के लिए प्रेरित किया जाता है। उस वायु से एकाएकी फेंका हुआ वह दुखी प्राणी नीचे को सिर किए हुए बड़े कष्ट से बाहर निकलता है, जिससे श्वास लेना भूल जाता है और स्मृति नष्ट हो जाती है। पृथ्वी में पड़ा हुआ वह विष्ठा मूत्र में पड़े हुए विष्ठा के कीड़े की तरह चेष्टा करता है। विपरीत गति को प्राप्त हुआ वह पूर्व का ज्ञान लुप्त हो जाने से रोने लगता है। रोग में, गर्भ में, पुराण सुनने में और श्मशान में जो मति होती है, यदि वैसे ही मति स्थिर रहे तो बंधन से कौन नहीं छूट जाए। कर्म भोग के बाद जब गर्भ के बाहर आ जाता है, तभी विष्णु जी की माया उस पुरुष को मोहित कर लेती है।
तब माया से मोहित वह विवश हो कुछ बोल नहीं सकता। पराधीन होने से बालकपने के दुख भोग को, दुखों को भोगता है। बालक के अभिप्राय को नहीं जानने वाला माता पिता से पालन किया हुआ बालक अपना दुख कहने में असमर्थ होता है। स्वेदज, जू और खटमल आदि जीवों से दूषित अशुद्ध खाट पर सुलाया हुआ बालक अंग खुजलाने और वहाँ से उठने की चेष्टा करने में असमर्थ होता है। कृमि वाले को कृमि काटते हैं, उसी प्रकार उसको डांस, मच्छर और खटमल आदि जीव जब कोमल खाल में काटते हैं, तब वह ज्ञान रहित होने से रोता है। इस प्रकार बालकपन के दुख को भोग कर फिर प्रौढ़ावस्था का दुख पाता है। तदंतर यौवनावस्था में आकर आसुरी संपदा, दंभ, दर्प, अभिमान इत्यादि सब खोटे व्यसनों में फंसा हुआ नीचों की संगति करता है तथा वह महाकामी, लंपट, शास्त्र और सज्जनों से बैर रखता है। देव माया रूप स्त्री को देखकर उसके हाव भाव कटा कटाक्षादि से लोभित अजितेंद्रिय अग्नि में पतंगा के समान अंधतम में गिरता है। हाथी, हरिण, भ्रमर, पतंगा और मछली, ये पाँचों एक एक इंद्रिय के विषय में ही फंसकर मर जाते हैं और यह एक प्रमादी जो पाँच इंद्रियों से पाँचों विषयों का सेवन करते हैं, कैसे नहीं मारा जाए? इच्छित वस्तु के न मिलने पर अज्ञान से क्रोध बढ़ जाता है तथा देह के साथ बढ़ते हुए शोक, अभिमान और क्रोध से वह कामी अपने नाश के लिए कामियों से लड़ाई करता है तथा अधिक बलवानों से मारा जाता है। जैसे हाथी अभ्य हाथियों से मारा जाता है, इसी प्रकार वह मूढ़ प्राणी विषयों में आसक्त होकर अत्यंत दुर्लभ नरदेह को वृथा ही नाश कर देता है। अतः इससे बढ़कर कौन पापी होगा? पशु आदि सैकड़ों जातियों में से पृथ्वी पर मनुष्य का जन्म पाना दुर्लभ है। मनुष्यों में भी ब्राह्मण होना बड़ा दुर्लभ है। उस ब्राह्मण शरीर को पाकर भी जो यम, नियम, ध्यान, धारणा आदि धर्मों का पालन नहीं करता करता है और इंद्रियों का सेवन करता है, उसे मानो आलस्य में हाथ में आए हुए अमृत को गिरा दिया है। तरुणता के पश्चात बुढ़ापा पाकर बड़ी बड़ी व्याधियों से घिरकर मर जाता है और पहले के समान अत्यंत दुखदायक नरक को जाता है। इस प्रकार आवागमन रूप कर्म पाशों से बंधे हुए पापी मेरी माया से मोहित होकर कभी भी वैराग को नहीं पाते हैं। हे गरुड़, इस प्रकार अंत्येष्टि कर्म से हीन पापियों की नारकीय गति तुमसे कही। अब इसके बाद क्या सुनना चाहते हो? इति श्री गरुड़ पुराणे सारोद्धारे पाप जन्मादि दुख निरूपणम नाम खष्टो अध्याय समाप्त।